मित्रों, एक लंबे अंतराल के बाद चिर परिचित चेहरा पुरी से हमारे उम्मीदवार रह उम्मीदवार डॉक्टर संबित पात्रा जी, पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता, आपको संबोधित करेंगे। मेरा सादर अनुरोध है कि इस लंबे अंतराल को विराम लगाते हुए माननीय संबित पात्रा जी आपको संबोधित करें।
धन्यवाद संजय जी, आप सबका बहुत स्वागत है। आपको धन्यवाद कि आप इस धूप में, इस दोपहरी में आप यहाँ आए हैं। एक बहुत गंभीर मामला है। It's a story of three C's. तीन सी की कहानी है, citizenship, confusion and clarification. Citizenship को लेकर कंफ्यूजन है और जिसके citizenship को लेकर कंफ्यूजन है, क्लैरिफिकेशन भी केवल वही दे सकते हैं। आज हम सुबह से देख रहे हैं कि राहुल गांधी जी से, जो कि भारत के राजनीति के, कांग्रेस पार्टी के एक महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं, उनके भारतीय नागरिकता पर संदेह हुआ है, कुछ कंफ्यूजन है और होम मिनिस्ट्री ने उनसे क्लैरिफिकेशन मांगा है। आप देखिए, if you create a confusion you have to clarify. अगर आपने भ्रम की स्थिति को उत्पन्न किया है, आपने भ्रम की स्थिति को पैदा किया है, तो स्पष्टीकरण भी आप ही को देना पड़ेगा। इसलिए बंधुओं, इसमें कोई राजनीति नहीं है। राहुल गांधी जी ने खुद भ्रम की स्थिति पैदा की है और अब देश उनसे स्पष्टीकरण और क्लैरिफिकेशन चाहता है। बंधुओं, एक बात मैं शुरुआत में ही बता दूं, राहुल गांधी जी और कांग्रेस पार्टी की एक आदत है, फर्जी चिट्ठियों के आधार पर, फर्जी दस्तावेजों के आधार पर, नॉन एग्जिस्टेंट मटेरियल के आधार पर जोर जोर से निर्लजता से चिल्लाते हुए देश में एक वातावरण को बिगाड़ने का प्रयास करना, उसका नतीजा हमने देखा है। कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी लगा है, सुप्रीम कोर्ट में थोड़ी देर में मालूम पड़ेगा। मगर ये आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हम कर रहे हैं, ये जो सवाल आज होम मिनिस्ट्री ने पूछा है, यह सत्यापित डॉक्यूमेंट्स अर्थात ऑथेंटिकेटेड डॉक्यूमेंट्स के आधार पर है और आधार भी उसके स्वयं राहुल गांधी हैं। और हम बहुत शालीनता से कुछ सवाल पूछेंगे, निर्लजता से नहीं, शालीनता से। Today, I would not hold myself back from stating that Rahul Gandhi is surrounded by Rahul himself. आप बोलेंगे मैं क्या बोल रहा हूं? Rahul surrounded by Rahul. Remember, Rahul is surrounded by confusion. Rahul is equal to confusion. Rahul पर्यायवाची शब्द है कंफ्यूजन का। भ्रम और राहुल ये पर्यायवाची शब्द हैं, they are synonymous. So Rahul is surrounded by Rahul. He is become the man of mystery. हर चीज में मिस्ट्री होती है। आप देखिए राहुल कहां जाते हैं यात्रा करने, राहुल देश से बाहर कहां जाते हैं, वो एक मिस्ट्री होता है। इतने दिन तक कहां जाते हैं, कहां रहते हैं, एसपीजी होने के बावजूद कोई देश में जान नहीं पाता है राहुल गांधी कहां जाते हैं, वो मिस्ट्री होता है। राहुल किन किन कंपनियों में डायरेक्टर्स हैं और उन कंपनियों का फंक्शनिंग कैसा है, इन सब चीजों को लेकर मिस्ट्री है। और आप देखिए आज राहुल गांधी जमानत पर हैं इन्हीं चीजों को लेकर कि कंपनी, चाहे वो नेशनल हेराल्ड का हो, यंग इंडिया का हो, इनके डायरेक्टरशिप इत्यादि को लेकर आज वो जमानत पर बाहर है। इन विषयों पर भी मिस्ट्री मैन है वो। और पढ़ाई पर लेकर भी कंफ्यूजन है कि आखिर क्या-क्या डिग्री उनको मिली हुई है। मेरे प्रिय मित्र जीवीएल नरसिम्हा जी ने भी इस पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सवाल पूछा था, बहरहाल जवाब नहीं मिला। तो he appears to be the man of mystery. वैसे आज एक और मिस्ट्री इंडियन आर्मी ने ट्वीट किया है, वो पदचिन्ह दिखे गए हैं यति के। तो ये जो पदचिन्ह आज नागरिकता के हम देख रहे हैं, वेयर डज these footprints, वो डॉक्यूमेंट आपको दिखाएँगे, these documents that we carry today, these are the footprints which have created confusion and we want clarification from Rahul Gandhi की आखिरकार ये जो पदचिन्ह हैं, ये जो पदचिन्ह कहां जाके रुकते हैं। राहुल कौन सा सच्चा है? Which Rahul is original? Rahul London वाले या राहुल लुटियंस वाले? कौन सा राहुल आखिरकार ओरिजिनल है, देशी या विदेशी? राहुल लंदन वाले या राहुल लुटियंस वाले? बंधुओं, जैसे मैंने बताया कि इन सभी सवालों का आधार कुछ दस्तावेज हैं, ये वो दस्तावेज हैं और वो दस्तावेज ऑथेंटिकेटेड हैं। ऑथेंटिकेटेड का अर्थ हिंदी में होता है सत्यापित, अर्थात उसको आप दोबारा पढ़ता है, जो व्यक्ति एडमिशन करता है, जो आदमी लिखता है, वो उस डॉक्यूमेंट को पढ़ने के पश्चात अपने हस्ताक्षर करके कहता है कि मैं इन दस्तावेजों को सत्यापित कर रहा हूं, अर्थात जो भी इसमें लिखा गया है, कहा गया है, बोला गया है, वो सत्य है। ओथ में वो सत्यापित करता है, इसलिए ये डॉक्यूमेंट सत्यापित है। क्या दस्तावेज है हमारे पास? एक कंपनी के दस्तावेज है, उस कंपनी का नाम है बैकऑप्स लिमिटेड। ये कंपनी रजिस्टर होता है इंग्लैंड, यूके में ये रजिस्टर होता है, ये डिसॉल्व भी होता है यूके में। तो हमारे पास रजिस्ट्रेशन की कॉपीज हैं जो कि अगस्त ट्वेंटी फर्स्ट टू थाउजेंड थ्री उस समय रजिस्टर होती है। हमारे पास उस कंपनी के डिसोल्यूशंस के कागज हैं, जब ये कंपनी को डिसॉल्व किया गया, कंपनी को रोका गया, बंद किया गया, फरवरी 17 2009 का उसके दस्तावेज है। उस कंपनी के एनुअल रिटर्न्स हैं जो कि दो बार फाइल किए गए हैं और वो दोनों कागज हमारे पास हैं, 10 अक्टूबर 2005 और 31 अक्टूबर 2006। इन दोनों डेटों में एनुअल रिटर्न्स इस कंपनी के फाइल किए गए, वो दस्तावेज भी हमारे पास हैं। इसमें एक महत्वपूर्ण बात जो आपको जानने की आवश्यकता है वो यह है कि ये जो कंपनी है जिसका नाम बैकऑप्स लिमिटेड है, राहुल गांधी उसके ऐसी सदस्य नहीं है, वो उसके डायरेक्टर, प्रमोटर और सेक्रेटरी हैं। अर्थात एक तरह से देखा जाए तो वो उस कंपनी के मालिक हैं। आप देख सकते हैं कंपनी सेक्रेटरी के रूप में राहुल गांधी जी का नाम आता है। आप देख सकते हैं कंपनी का नाम बैकऑप्स लिमिटेड है। मैं एक एक करके आपको सारे दस्तावेज दिखाऊंगा। तो राहुल गांधी उस कंपनी के डायरेक्टर हैं, उस कंपनी के सेक्रेटरी हैं। दूसरी बात है कि ये 10 अक्टूबर 2005 में जो एनुअल रिटर्न फाइल किया गया था इस कंपनी का 10 अक्टूबर 2005 को, उस समय राहुल गांधी जी 65 परसेंटेज के शेयर होल्डर हैं इस कंपनी के, 65 परसेंटेज के शेयर होल्डर हैं। और उसमें क्या लिखा हुआ है यह आप भी जानते हैं। उसमें लिखा हुआ है कि उस एनुअल रिटर्न में जिसमें वो 65 परसेंटेज के शेयर होल्डिंग पे हैं, उसमें आप यहाँ देख सकते हैं राहुल गांधी जी के नाम के आगे डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ है 19/8/1970, और उसके नीचे जब सवाल उठता है कि आपकी नेशनैलिटी क्या है, तो सवाल पे लिखा हुआ है कि मेरी नेशनैलिटी ब्रिटिश है और आपकी पोजीशन क्या है, मैं कंपनी डायरेक्टर हूं। और एड्रेस भी आप देख सकते हैं, ये इंग्लैंड का एड्रेस है, यूके का एड्रेस है, तो ब्रिटिश हूं। तो एनुअल रिटर्न में कहना कि मैं ब्रिटिश हूं, ठीक उसी प्रकार जब कंपनी बनती है तब वो कहते हैं कि मैं ब्रिटिश हूं, और जब कंपनी डिसॉल्व होती है, आप वो भी देख सकते हैं कंपनी डिसॉल्व होने के कागज, ये कंपनी डिसॉल्व होने के दस्तावेज हैं, उसमें भी नेशनैलिटी ब्रिटिश आगे ऊपर लिखा हुआ है। मैं इसको निकाल के दिखाता हूं ताकि आपको ईजी रहे। आप ऊपर देख सकते हैं Rahul Gandhi government dot U K, date of birth भी आप देख सकते हैं सही लिखा हुआ है उनका, और बैकऑप्स लिमिटेड कंपनी का नाम, वहां नेशनैलिटी ब्रिटिश आता है और उसके बाद कंपनी को डिसॉल्व डिक्लेयर किया जाता है। तो जब ये कंपनी आरंभ होती है तब वो ब्रिटिशर हैं, जब ये कंपनी डिसॉल्व होती है 2009 में तब वो ब्रिटिशर हैं, जब 2005 और 2006 में इसकी एनुअल रिटर्न्स भरी जाती है तो वो अपने आप को अंग्रेज बताते हैं, अर्थात ब्रिटिशर बताते हैं। और ये डॉक्यूमेंट राहुल गांधी जी द्वारा सत्यापित हैं। इसलिए आज ये देश बहुत शालीनता के साथ जानना चाहती है कि राहुल जी आप भारतीय हैं या राहुल जी आप अंग्रेज हैं, क्योंकि आपने खुद लिखा है, क्योंकि ब्रिटिशर को अगर हम हिंदी में करें अनुवाद तो वो अंग्रेज होता है। तो आप अंग्रेज हैं या आप भारतीय हैं, ये हम जानना चाहते हैं, क्योंकि आपने कहा है कि आप अंग्रेज हैं। बंधुओं, ये बहुत दुखद विषय है कि Rahul Gandhi chooses to be a UK citizen by choice and probably wants to remain an Indian by compulsion, क्योंकि वो एक लोकसभा के एमपी रहे हैं।
यहाँ वो राजनीति करते हैं, परिवार के नाम की राजनीति करते हैं, तो वो कंपल्शन से इंडियन हैं और बाय चॉइस वो अपने आप को ब्रिटिशर बताते हैं। क्या ये अच्छी परिस्थिति है? क्या इतने बड़े पार्टी के अध्यक्ष की ये स्थिति भ्रम पैदा नहीं करती है? मैं आज निवेदन करता हूँ और एक चैलेंज भी देता हूँ बीजेपी की तरफ से कि Rahul Gandhi ji, this is a serious matter, ये बहुत गंभीर विषय है। इस गंभीर विषय में आपको सामने आना चाहिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तुरंत इन कागजों का जो कि आप ही के द्वारा सत्यापित है, ऑथेंटिकेटेड है, इनका खंडन करिए कि मैंने ये हस्ताक्षर नहीं किए हैं और मैंने ये सत्यापित नहीं किया है, आप ये खंडन करके दिखा दीजिए। बहुत छोटी सी चीज है। दूसरी बात, आज कांग्रेस के अंदर भी एक भ्रम की स्थिति पैदा हो चुकी है। कांग्रेस के कार्यकर्ता खुद जान नहीं पा रहे हैं कि उनके अध्यक्ष, उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष आखिर देसी हैं या विदेशी हैं। इसलिए कम से कम चुनाव के दौरान अपने ही राष्ट्रीय अध्यक्ष की नागरिकता पर जो कांग्रेसी सवाल उठा रहे हैं, वो घुट रहे हैं, वो बोल नहीं पा रहे हों शायद बाहर, मगर वो घुट रहे हैं। अपने कम से कम कार्यकर्ताओं को संबोधित करके बताए तो सही कि वो हिंदुस्तानी है। बंधुओं, बहुत शालीनता के साथ हमने ये यक्ष प्रश्न, या यूँ कहिए यति प्रश्न, यति बड़ा होता है, विराट होता है, ये यति प्रश्न हमने राहुल जी के सामने रखा है। उसके फुटप्रिंट्स भी हमारे सामने हैं। बस अब देखना है कि यति कहाँ छुपा हुआ है। तो क्या राहुल जी अपने नागरिकता के यति की सच्चाई को बताएँगे या उससे दूर भटेंगे? ये सवाल राहुल जी पे है। बहुत बहुत धन्यवाद। कोई सवाल आपको पूछना हो तो।
एक एक करके।
Sambit, uh, in 2015, the Supreme Court had dismissed this particular case. What is it that has really come out in terms of revelation that the BJP is uh, talking about it? Union Minister Rajnath Singh has also said that he, the procedure is being followed, but the opposition and the Congress in particular is asking that was it, uh, was it just a coincidence that the procedure is being followed while the elections are at its peak? Is this not political vendetta?
Payal ji, for the for information, as far as, uh, striking down by the Supreme Court is concerned, the Supreme Court did not go into the merits of the case. There was a PIL filed in the Supreme Court, and the categorical reply of the Supreme Court was, we will not deal with individuals and organizations. And that is the reason as to why they did not go into the merits of the case. Only the PIL was struck down. But let me give you an information that the case went to Allahabad High Court, and the Allahabad High Court referred it to the central government that the details of this should be known. So since the court did not go into the merits of the case, the court was of the opinion that individuals and organizations, uh, should not be dragged through a PIL. That's the reason as to why we cannot see this in the light that the Congress is trying to cover itself up with, number one. Number two, as far as अब ऐसा क्या बदल गया है जो इस केस को कोर्ट, अ, पे सवाल पूछे जा रहे हैं, बहुत सारे member of parliament, Mahesh Giri ji, उन्होंने कंप्लेन किया था, subramanian स्वामी जी ने कंप्लेन किया है, ये सब हिंदुस्तान के राजनीति के महत्वपूर्ण लोग हैं, इन्होंने कंप्लेन किया है। और कंप्लेन जब होता है तो उस पर काम करना देश की सरकार की बाध्यता होती है, और वो भी citizenship को लेके, ऑथेंटिकेटेड डॉक्यूमेंट्स को लेके कंप्लेन किया है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने भी इस विषय का संज्ञान लिया है। तो it's but natural that high court like Allahabad High Court has already directed, तो हम सब फॉलो करेंगे। देश का कानून सर्वोपरि है। We have to remember one thing, Article 9 of the Indian Constitution categorically says that as far as citizenship is concerned, हमारे देश में डुअल citizenship नहीं हो सकती है। citizenship बिल भी जो हमारा citizenship ये है 1955 का, India can not allow dual citizenship. UK can have dual citizenship, but India में कोई व्यक्ति डुअल citizenship नहीं रख सकता है। राहुल गांधी जी ने डुअल citizenship रखी क्या, रखी तो क्यों रखी, ये सवाल हम पूछेंगे, क्योंकि उन्होंने ही हस्ताक्षर किए हैं डॉक्यूमेंट्स पे। Yes.
Paul
This was also raised by an independent candidate in the Amethi, uh, with the Amethi electoral office as well. The returning officer concluded that all his papers are valid, Rahul Gandhi's papers are valid. So what's the question now?
See, that day also, uh, my friend GVL Narasimha Rao held a press conference, gave answers to all these questions. The question is, despite the fact that the returning officers might have said something, things go to the court, things move to the higher authority. But as far as the Home Ministry asking a clarification from Rahul Gandhi is concerned, it is independent of all this, and we have to realize one thing, that if complaints go to the Home Ministry, if complaints go to the Speaker of the House, they are bound by the constitution of this country to get the clarification from the authority against whom the uh, complaint is made. Remember, no, this is not politics of vendetta. This is clarification which the country seeks. This is the right of the nation to know whether Mr. Rahul Gandhi is a British citizen or an Indian citizen, depending on, even the Indian Evidence Act says that if there is a written statement which you have admitted somewhere, then it can be acted, it can be used as an evidence against the one who has made the statement. खुद उन्होंने स्टेटमेंट किया है कि मैं british citizen हूं। He has put his signature there, so he has to clarify.
But the fact that, I mean, the sus- the intent of uh, Dr. Subramanian Swamy, the BJP MP, can it not be suspect? Because he raised it with the Ethics Committee of Parliament in 2015 to come out now in 2019 when the elections are ongoing and suddenly uh, approach the MHA.
No, there was a court, there was a court case also. The court probably has directed it this year. If I'm right, in January this year, the direction came from the court. See, the issue is not the timing. The issue is truth. Truth established any time. सत्य जिस समय भी स्थापित होती है, उस वही समय महत्वपूर्ण होता है। To establish the truth is this nation's priority.
Vikrant ji.
Sir Sambit जी, कल प्रधानमंत्री जी ने कहा कि टीएमसी के 40 विधायक बीजेपी के उनके संपर्क में है और चुनाव के बाद वो बीजेपी।
आ जाएँगे। टीएमसी ने इसकी शिकायत की है चुनाव आयोग को और कहा है कि प्रधानमंत्री विधायकों की खरीद फरोख्त में जुटे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए।
क्यों वो टीएमसी पहले ये बताए उनके विधायक बिकाऊ हैं क्या? वो पैसे लेके बिक जाते हैं जो कोई उनको खरीद फरोख्त में खरीद फरोख्त नहीं होती है भारतीय जनता पार्टी में। भारतीय जनता पार्टी हमेशा आइडियोलॉजी की लड़ाई लड़ती है। आज अधिकांश लोग हमारे विचारधारा को एक्सेप्ट करते हैं, मगर टीएमसी को जाके कंप्लेंट नहीं करना चाहिए। टीएमसी को पहले अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। कल जिस प्रकार से गुंडागर्दी की है टीएमसी के लोगों ने बंगाल के election में, जिस प्रकार का टर्नओवर रहा है बंगाल के election में, बंगाल के लोगों ने मोदी जी का साथ दिया है, ये तो स्पष्ट है।
प्रमोद मजमूदार, एक मिनट प्रमोद जी,
संबित जी, आपने
सर पूछ रहे
संबित जी, ये बताइए कि नागरिकता का मुद्दा आज कैसे, इससे पहले भी सांसद रहे हैं, दो बार सांसद रहे, तीन बार सांसद रहे, आज कैसे इसका ये मुद्दा क्या क्यों उठाया जा रहा है?
नहीं, आज नहीं उठा है। यह 2015 में भी उठा था, 16 में भी, 17, 18 और 19 में भी उठा था। वेरियस लेवल्स पे उठे हैं। और जब तक ये देखिए, जब तक ये विषय जीवित रहेगा तब तक ये विषय उठेगा। और इस विषय को समाप्त करने का काम राहुल गांधी जी का है। I have stated that if there is a confusion, the clarification has to come from the man who has authenticated the document. जिस व्यक्ति ने उस डॉक्यूमेंट को सत्यापित किया है, अगर भ्रम की स्थिति उत्पन्न होती है, उस भ्रम को तोड़ने का काम उसी व्यक्ति का है जिसने सिग्नेचर किया है। इतना घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर वो मानते हैं कि वो british citizen नहीं है और कुछ गलती हुई है, तो वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, वो कह दे कि ये डॉक्यूमेंट झूठे हैं, वो कह दें कि मैंने हस्ताक्षर नहीं किया, ये हस्ताक्षर किसी और के हैं। ये इतनी बड़ी बात नहीं, आराम से कह सकते हैं। वो नहीं कह रहे हैं, इतने सालों से नहीं कह रहे हैं, तो इसका अर्थ क्या होगा ये हम जानना चाहते हैं।
संबित जी, जिस कंपनी की बात कर रहे हैं उसी कंपनी के जो को डायरेक्टर थे राहुल राहुल के साथ, तो उन्होंने एक डॉक्यूमेंट लगाया था जिसको इंडियन एक्सप्रेस ने छापा था कि इन इनकॉर्पोरेशन जो उनका डॉक्यूमेंट था उसमें उनकी डेट को, उनकी नागरिकता को करेक्ट करके इंडियन दिखाया गया बाद में। तो क्या आपको ऐसे डॉक्यूमेंट्स आपके हाथ लगे हैं?
देखिए, मैंने कुछ न्यूज़पेपर आर्टिकल्स पढ़े हैं जिसमें लिखा गया है कि तीन प्रकार के डॉक्यूमेंट हैं। नंबर एक, जहां वो british citizen है। नंबर दो, जहां पर british citizen को काट के इंडियन करने की कोशिश की गई है। और नंबर तीन, जहां डॉक्यूमेंट साइलेंट है। और जिस यूके कंपनी की बात हो रही है, जो रजिस्ट्रेशन उनका जहां होता है, वो रजिस्ट्रार ऑफिस इस पूरे विषय में साइलेंट है, वो कोई उत्तर नहीं दे रहा है। Why so much of confusion? इसकी क्लैरिटी कौन देगा? कट क्यों रहे हैं, उसके ऊपर ओवरराइटिंग क्यों हो रहा है, ब्रिटिश ब्रिटिश हर जगह लिखा क्यों हुआ है, इसका उत्तर तो राहुल जी ही दे सकते हैं। बाकी लोग समझाएं, उससे अच्छा यह होगा कि चूंकि कांग्रेस के अध्यक्ष के ऊपर नागरिकता का सवाल उठ रहा है, वो खुद समझाए। This is a serious matter, it's an extremely serious matter. Thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद।